हलो प्रेंट्स आज की वीडियो में देखेंगे एक्रेलिक में स्लाइडिंग नेम प्लेट कैसे बनता है इस नेम प्लेट में आप देखेंगे एक तरफ डू नोट डिस्टर्प लिखा हुआ है और बीच में कॉन्फरेंस रूम और एक तरफ एबलेबल लिखा हुआ है वेलकम बैक दोस्तो हमारी यूटूब चैनल कंप्लीट और सॉलिसन्स में अगर आप भी इस नेम प्लेट का मेकिंग प्रोसेस जानना चाते हैं तो इस वीडियो को बिना इसकीप की वे पूरा देखें तो यह हमारा स्यूटू लेजर कटिंग मसीन इस मसीन में एक रेली को फिलाल कटिंग कर रहे हैं अब कटिंग का वीडियो पूरा देख लिजिए तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं फिलाल अभी कॉंफरेंस रूम कटिंग हो रहा है इसके बाद में डूनोड डिश्टर्ब भी कटिंग किया जाएगा अब हमने ले लिया एक रेलीक का दूसरा पार्ट जो पार्ट पीछे रहेगा जिसमें डूनोड डिश्टर्ब और एक तरफ एवलेबल कटिंग किया जाएगा जैसे कि आप देख रहे हमारा लेटर फिल्बल कटिंग हो चुका है एक तरफ दूनोड डिश्टर्ब और दूसरे तरफ एवलेबल और एक और सीट है जिसमें कॉन्फरेंस रूम लिखा हुआ है अब इसे पेस्टिंग कैसे करेंगे इस वीडियो में आप देख लीजिए पेस्टिंग का पेस्टिंग का वीडियो आप अच्छे तरीके से देख लीजिए अब इसके बाद इसके उपर में कॉन्फरेंस रूम रख देंगे और एक ब्लैक कलर का फ्रेम उपर से पेस्ट कर देंगे तो फेस्टिंग के बाद में आप देख सकते हैं हमारा नेम प्लेट स्लाइड होने लगा है अब इसके बैक साइड में 3M का टेप पेस्ट कर देंगे जिससे होगा क्या आप इसे कहीं पे भी आराम से पेस्ट कर सकते हैं कि दोस्तों इस तरह का नेम प्लेट आप हमें पूरे इंडिया में कहीं से भी आर्डर कर सकते हैं तो हमारा नेम प्लेट बहुत ही अच्छी तरीके से स्लाइड हो रहा है और बहुत ही खुबसूरत लग रहा है तो आपको यह हमारा बनाए वनेम प्लेट कैसा लगा कमेंड में बता सकते हैं वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इस तरह का प्रोड़क्ट आप हमसे रेडिमेंट लेने के लिए हमारी स्वार्सप नमर पर हमें कॉंटेक्ट कर सकते हैं बहुत जल्द मिलते कुछ नए वीडियो के साथ में जब तक के लिए टेक क्यार कर सकते हैं